पहली गेम इस रॉंचेस में इस बार नहीं पकड़ पाए थोड़ी उपर गेम और गैप में धकेला चार रन मिलेंगे नौजवान गिल को और उसमें चार और जोड़ दीजे इस बार गैप ढूड़ा है रोहिच शर्मा ने आः वो नजाकत थी तो ये है ताकत रोहिच शर्मा की और ये देखिए अब ये गेंद कहा चली कहा चली ओ मन चली या आप धूड़ना इनके बाए हाथ का खेल है तो टहला के बहला के मारा है मैदान में जगा धूड़ धूड़ के मार रहे है ये लीजिए इस बार पूरा टेला है क्राउड के भार ही है जी फिल्डर जर जामर जी खड़ा कर ले रोहिच शर्मा का एक और अर्ध शतक पूरा और इस छे के साथ एक और अर्ध शतक के पार अगर ये बैट नहीं लगा तो ये भी करीवी मामला है इन स्टम्स के सामने पाए गए है वे लाल अगे ने एक और सफलता ले लिए है अरे क्या बात है मिटाफ का फील्ड है सर्कल में था और उसका लाब हुठाया है अती सुन्दर वाशिंग्कन अपील अपील गोइंग डाउन है क्या कंपार ने आउट दिया है क्या बात है गजब शॉट ये आउटस्टेंडिंग वो स्टम्स के बाहर थी गेंड स्टीप खेला और ये ये करीबी मामला नहीं आउटेजर बिल्कुल आप स्टम्स के सामने पाए गए है लाजबाग गेंड बहुत अच्छी तरीके से गेंड अंदर की तरव चली जिस तरीके से गेंड लाई हाथ खोलने का मुका मिला और बहुत अच्छी तरीके से चौका जड़ दिया इंसाइड आउट ओवर का वाज वन बाउस चौका साधारन गेंथी है और यह अच्छा शौट था था थोड़ा जोकिम उन्होंने जरूर उठाया लेकिन चौका लगाया वहां बीच्वों कवों बैठा था उसको भी उड़ाया यह गेंड गई है उपर जोकिम उठाया था नीचे फील्डर को पाया है सफलता यह यह भी उपर गई है लेकिन इसमें संपर्क थोड़ा बहतर है बहुत बहतर है शौट लगाया तो है इस बार कदवों का इस्तमाल कर शिवम दूबे ने पहला छे दो लगा दिया यह आप ने हाथ देखा नहीं सरी धंग से अलग तरह से कलाईया चली थी या असरंगा की आज कुल्दी भी चुक गय है असरंगा के गेंड को रीड करने में अब दिक्कत यह है कि सबसे सफल गेंड बाज जो है क्या उसके खिलाफ यह दाओ खेला जाए जिया उसी के खिलाफ दाओ खेला है यही बात हम कर रहे थे अब मिला है वो गैप जो पहले भी ढूंड रहे थे वो गैप मिल गया है और स्कोर हो गए है बराबर तरीवी मामला यहां विकेड मिली चाहिए रिव्यू के बारे में सोची है आप यहां रिव्यू लिया गया है क्योंकि यहां पे अगर आउट नही हुए है तो यह मैच भारत जी जाएगी इंपक्तिए लॉण विकेड से अपक्तिए लॉण विकेड मिली तुचिट्ट गया है ताई अच्छी अपस गया है तो आप मिली कुल गया है ताई